नमस्कार, एक और नया वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को डायरेक्ट साइट से एक बनता हुआ जो किचन है इसके बारे में बताना चाहता हूँ और जिस तरीके से इस किचन को बनाया जा रहा है इसका पूरा काम को आप लोग को दिखाना चाहता हूँ। तो अगर आप भी अपने बनने वाले घर के लिए चाहते हो कि एक सुंदर सा किचन आप बना सको तो आप इस वीडियो को देखिएगा। बहुत सारा आइडिया आप इस बनते हुए किचन को देखते हुए लगा सकते हो। इसमें कुछ नया टाइप का काम में किया जा रहा है और कुछ गलत काम में किया जा रहा है, उसके बारे में भी मैं आप लोग को इस किचन के बारे में बताना चाहता हूँ कि कहाँ पे सही काम किया जा रहा है, कहाँ पे गलत काम किया जा रहा है, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले बात कर लेंगे इस बनते हुए घर का किचन का साइज़ का। तो इस किचन को 10 फीट बाई 9 फीट में बनाया जा रहा है, मतलब 90 स्क्वायर फीट में इस किचन को बनाया जा रहा है। आप देख सकते हो बाहर से कुछ इस तरीके से इस किचन का निर्माण किया जा रहा है और किचन का जस्ट सामने की तरफ आप देखते हो तो इस घर के लिए डाइनिंग एरिया रखा गया है, मतलब इस घर के लिए ये डाइनिंग एरिया है और इसका जस्ट कॉर्नर पे आपको इस घर के लिए किचन का निर्माण किया जा रहा है। तो चलिए चलते हैं अंदर और देखते हैं कि किस तरीक़ा से इस किचन के लिए काम है वो किया जा रहा है। लेकिन अंदर जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस घर के लिए जो किचन बनाया गया है इसमें लगने वाला डोर का बात कर ली जाए तो तीन फीट बाई सात फीट का यहाँ पे किचन के लिए दरवाज़ा के लिए जगह छोड़ा गया है। अगर आप इसमें चौखट भी लगाते हो फिर भी आपको ढाई फीट बाई सात फीट के आसपास का जो जगह है वो मिल जाएगा पल्ला खुलने और बंद होने के लिए। तो देखिए इस ढंग से इसके लिए जगह है वो छोड़ा गया है। जैसे ही आप किचन में अंदर जाते हो दोस्तों, किचन कोई भी हो, जब भी आपके घर का जो किचन रहता है उसमें अंदर जाते हो, सबसे पहले जो आपका ध्यान में आता है या फिर, या फिर जो सबसे पहले नज़र में आता है वो रहता है उस किचन के लिए स्लैब। तो देख लीजिए ये जो किचन का प्लेटफॉर्म है, जो स्लैब है, उसका कास्ट यहाँ पे किया गया है और इसके साथ साथ दो और यहाँ पे जो स्लैब है उसका कास्टिंग किया गया, मतलब टोटल यहाँ पे तीन स्लैब देखने को आपको मिल जाएगा। तो इन जो दोनों स्लैब को काम किया गया है, यहाँ पे किस तरीके से गलत काम किया जा रहा है, इस सारा चीज़ मैं आपको बताना वाला हूँ। लेकिन सबसे पहले मैं आपको इस घर के लिए जो किचन का प्लेटफॉर्म बनाया गया है इसके बारे में बताना चाहता हूँ। सबसे पहले बात कर लेंगे ऊंचाई को लेकर, तो चौंतीस इंची का ऊंचाई यहाँ पे रखा गया है। घर का फर्श बनने के बाद चौंतीस इंची आपको इसका क्लियर हाइट कम से कम रखना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा आपको छत्तीस इंची रखना चाहिए, मतलब चौंतीस से छत्तीस इंची इसका जो टॉप रहता है वो आपको ले लेना चाहिए। तो इस तरीक़ा से इसका हाइट का बात हो गया। उसके साथ साथ बात कर लिया जाए चौड़ाई का, तो देखिए ये जो इस किचन के लिए बनाया गया है स्लैब, इसका अगर चौड़ाई का बात कर लिया जाए तो यहाँ से लेकर यहाँ तक 22 इंच का चौड़ाई इसका रखा गया है। आप देख सकते हो वहाँ से लेकर ये जो चौड़ाई है वो 22 इंच का रखा गया है और उधर भी 22 इंची का चौड़ाई ही रखा गया है। इसके साथ साथ आप देख सकते हो कि इसका मोटाई का बात कर लिया जाए तो आप दो से ढाई इंच के आसपास इसका मोटाई रख सकते हो, क्योंकि इसके बाद अगर आपको मार्बल लगाना है या फिर ग्रेनाइट लगाना है तो फिर इसका मोटाई और भी ऑलरेडी बढ़ जाता है। तो इसको लेकर आपको ढाई इंच से ज़्यादा इसे मोटा नहीं रखना चाहिए। उसके साथ साथ बात कर लिया जाए कि यहाँ पे जो सिंक के लिए जगह छोड़ा गया है वो किस साइज़ का है, तो इसके लिए एक फीट बाई डेढ़ फीट का यहाँ पे जगह छोड़ा गया। हालांकि मैं सजेस्ट करता हूँ कि डेढ़ फीट बाई दो फीट का किचन जो सिंक का साइज है तो वो काफ़ी अच्छा रहता है, क्योंकि आपको जो खाना खाने के बाद जो बर्तन बचता है उसे भी आसानी के साथ उसमें रख सकते हो। अगर छोटा सिंक रहेगा तो तुरंत वो भर जाता है। इसके साथ साथ वाल मिक्सर वगैरह यहाँ पे फिक्स किया जाएगा। और इसके साथ साथ आप देख सकते हो कि इसके लिए किचन से जो निकलने वाला धुआं है उसके लिए यहाँ पे लगाया गया है विंडो। चार फीट बाई तीन फीट के आसपास का साइज का विंडो है। ऊपर में आर्क शेप का प्रयोग भी यहाँ पे किया गया। देख सकते हो बनाने का काम अभी चल रहा है, ईंट को निकाल दिया जाए तो बड़ा साइज का यहाँ पे विंडो आपको मिलता है, जिससे इस घर का जो धुआं है वो आसानी के साथ निकल सके। उसके साथ साथ आप और आपको ये जो सिंक के साथ साथ ये जो आपने देखा था कि जो स्लैब का कास्टिंग किया गया था, उसके साथ साथ उसके अलावा और देखिएगा तो दो स्लैब यहाँ पे रख लिया गया है। इसमें गलती ये काम किया गया है, लेकिन पहले आपको ये बता देता हूँ कि कितना ऊंचाई पे इस घर का जो काम है, जो स्लैब है उसको रखा गया। तो देख सकते हो लगभग दो फीट के आसपास का ऊंचाई में इस घर का जो दूसरा स्लैब है पहला स्लैब से ऊंचाई पे इस तरीके से रखा गया है। बात किया जाए इसका चौड़ाई का, तो नीचे वाला जो स्लैब है उससे ज़्यादा चौड़ा उसे रख दिया गया है। लगभग लगभग 25 से 26 इंच के आसपास में आप देख सकते हो कि ऊपर वाला स्लैब का कास्ट है वो किया गया, चौड़ाई उसका रखा गया है। उसके साथ साथ इसके ऊपर भी है, उसके बाद भी आप देख सकते हो कि दो से ढाई फीट के आसपास का ऊंचाई यहाँ पे प्राप्त किया गया है और जितना इसे रखा गया उतना ही यहाँ पे इस स्लैब का चौड़ाई को रखा गया। मतलब जो नीचे वाला स्लैब है उससे चौड़ा ऊपर वाला स्लैब को रखा गया है दो से तीन इंची, उसके बाद उसके और ऊपर वाला जो स्लैब है उसको और भी ज़्यादा एक से दो इंची बढ़ा लिया गया है। तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। क्यों नहीं करना है इसके बारे में भी मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ। देखिए, जब भी आप अपने किचन का जो ये प्लेटफॉर्म आपने बनाया है तो यहाँ पे आपको काम करना होता है। जैसे कि आप देख रहे हो इस तरीके से आपको काम करना होता है। तो कभी भी आप जस्ट आपके ये जो स्लैब है इससे बाहर की तरफ निकला हुआ रहेगा तो कभी आपको कंफर्टेबल फील नहीं होगा। उसके साथ साथ आप देख सकते हो कि जो किचन से निकलने वाला धुआं है धुआं है वो अगर इधर आ गया तो वो फंस के यहीं पे रह जाता है, वो बाहर निकलना में उसको प्रॉब्लम होता है, कठिनाई होता है। तो इसलिए इसका जो साइज़ है आपको सामान ही तो रखना है ना, और किचन का जो स्लैब है उसमें आपको किचन से संबंधित सामान ही रखना होता है। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी उसमें रख सकते हो। तो किचन से जब संबंधित सामान रखना है तब इतना मात्रा में अगर आप बना भी रहे हो स्लैब तो उसका जो चौड़ाई है उसे थोड़ा कम कर देना चाहिए, ताकि नीचे जो प्लेटफॉर्म है वहाँ पर जो काम करे बिल्कुल उनको फ्री महसूस हो। और उसके साथ साथ ये जो ऊपर वाला स्लैब है उससे आप थोड़ा बहुत बाहर की तरफ रख सकते हो, लेकिन ये जो है सेकंड वाला स्लैब उसको आपको इससे कम ही रखना चाहिए। तो इस तरीके से किया गया। उसके साथ साथ एक और गलत काम किया गया, देख के देख सकते हो जो एग्जॉस्ट फैन है उससे वहाँ न लगाकर अगर इधर लगाया जाता तो आसानी के साथ वो धुआं है उसे बाहर की तरफ खींच सकता था। तो इस तरीका से इस घर के लिए किचन का काम है वो किया जा रहा है। ऊपर में देखिए यहाँ पे फैन के लिए जगह छोड़ा गया है और लाइट वगैरह के लिए आप देख सकते हो कि पॉइंट जो देने का काम है वो अभी चल रहा है। तो इस तरीका से जो मिक्सर वगैरह लगाया जाएगा उसके लिए भी आप चाहो तो इधर जो मिक्सर ग्राइंडर होता है उसके लिए पॉइंट आप दिलवा सकते हो। लाइट आप देख सकते हो कि वहाँ पे लाइट के लिए पाइप जो छत का ढलाई होता है उसी समय से कुछ इस तरीका से छोड़ा गया है, वहाँ पे आप देख सकते हो। तो अगर आप भी चाहते हो कि तीन Slab के साथ अपने घर का किचन बनाना तो इन सारी चीज़ का आपको ध्यान देना चाहिए। आपको जो नीचे वाला मेन प्लेटफॉर्म है किचन के लिए जो Slab है उससे थोड़ा कम ही आपको जो ऊपर वाला Slab है उसका कास्टिंग करना चाहिए। उसके बाद में ऊपर वाला को थोड़ा बहुत आप एक दो इंच बाहर की तरफ भी ले सकते हो, लेकिन ये जो Slab है इसको आपको चौड़ाई में थोड़ा सा कटौती करना चाहिए। तो इस तरीका से इस घर का जो किचन है उसका निर्माण किया जा रहा है। और आप इस बनते हुए किचन से संबंधित कुछ और भी जानकारी चाहते हो तो कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई ज़रूर कर दूंगा। अगर आप मुझसे कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो आप लिख सकते हो और इस ढंग से इसका काम है वो किया जा रहा है। देखिए एक बात और बता दूं कि अगर आप मॉडुलर किचन बनाना चाहते हो चाहते हो तो आप ये जो Slab देख रहे हो इस Slab को, इस Slab के बिना भी आप अपना किचन बनवा सकते हो। चाहो तो ग्रेनाइट के मदद से ही आप ये जो प्लेटफॉर्म बनाने का काम है वो करवा सकते हो। उसमें भी आपको सिंक के लिए उसमें कटिंग करते हुए जगह मिल जाता है। ज़्यादातर लोग आजकल मॉडुलर किचन की तरफ ही अग्रसर हो रहे हैं और बनवा भी रहे हैं, लेकिन जो पहले का जो पैटर्न चला आ रहा है वो यही है कि पहले Slab का कास्ट करवा लीजिए, उसके बाद इसके ऊपर जो आपको लगाना है ग्रेनाइट या फिर मार्बल उसका उपयोग कीजिए। उसके साथ साथ एक बात और बता दूं कि किचन में आप ग्रेनाइट लगाते हो तो आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। ये जो देख सकते हो Slab है इसके ऊपर में मार्बल के बजाय अगर आप ग्रेनाइट लगाते हो तो किचन के लिए ज़्यादा अच्छा माना जाता है। और अगर जो ग्रेनाइट लगाते हो तो आपके लिए अच्छा इसलिए रहता है क्योंकि उस पर अगर मान लीजिए कभी नमक गिर गया, फिर तेल गिर गया, फिर कोई भी ऐसा जो रासायनिक पदार्थ है वो गिर गया तो उसमें अभिक्रिया वो मतलब जल्दी से नहीं करता, धीरे धीरे करता है क्योंकि वो काफ़ी कठोर रहता है। तो ग्रेनाइट से ये भी फ़ायदा है कि जल्दी जो उसका कलर है वो जल्दी डीम नहीं होता है और जल्दी वो ख़राब नहीं होता, ज़्यादा टिकाऊ होता है। इसके चलते आप देखते होंगे कि 90% लोग कम से कम किचन में ग्रेनाइट का प्रयोग करते हैं, हालांकि वो मार्बल से थोड़ा महंगा रहता है। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बहुत ही जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इंजीनियर प्रभात और हमारे पूरी Nirala Construction टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।